Army exam, airforceenrollment, airforceresult के लाखों की संख्या में वो कैंडिडेट्स जो पेंडिंग भर्ती प्रक्रिया के तहत प्रभावित थे, जिन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट का रुख किया था, हाई कोर्ट में सुनवाई का दौर कंप्लीट हो चुका है और अब उन्हें उम्मीद है माननीय दिल्ली हाई कोर्ट से न्याय की। वो उम्मीद कर रहे हैं कि साल के बीते और नए साल के नए सवेरे के साथ उनके साथ न्याय होगा। लेकिन इसी इंतजार के बीच इलाहाबाद हाई कोर्ट का डिफेंस रिक्रूटमेंट से जुड़ा हुआ एक फैसला सामने आया है। साथ ही उस फैसले का पूरा विश्लेषण इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ साझा करने वाला हूं। विशेष तौर से आपको बताते चलें कि डिफेंस रिक्रूटमेंट के अलावा अन्य जो डिफेंस और न्याय की प्रक्रिया के जो मुद्दे होते हैं साथियों, हमने हमेशा आपके साथ वो मुद्दे साझा किए हैं और उनका इफेक्ट आपके केसेस पर बहुत ज्यादा अलग स्तर से पड़ता भी है। साथियों, ऐसे जजमेंट्स हमारे केस के अंदर भी शामिल किए गए थे और जो कहीं ना कहीं अन्य फोर्सेज से संबंध रखते हैं। साथियों, मैं अगर बात करूं इस फैसले की, इस जजमेंट की जो इलाहाबाद हाईकोर्ट की ओर से सामने रखा गया है, सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट 2019 की बात है। जब याचिकाकर्ता थे जिनको पहले रिक्रूटमेंट के तहत उन्होंने फॉर्म फिल किया, लिखित परीक्षा होती है, इनका मेडिकल होता है, मेडिकल में अनफिट कर दिया जाता है। दरअसल जब आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में कैंडिडेट्स को जब मेडिकल में अनफिट किया जाता है तो बहुत कम संख्या के अंदर ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके ऊपर वापस अपील करके बोर्ड बैठाया जाता है मेडिकल का। ऐसी संख्या और ऐसे केसेस बहुत कम देखने को मिलते हैं, लेकिन पैरामिलिट्री फोर्सेज के अंदर ऐसे मामले बहुत सामने आते हैं। ठीक ऐसा ही ये मामला था। कैंडिडेट्स को अनफिट किए जाने के पश्चात इन्होंने वापस अपील की, इनके अनुरोध के आधार पे कोर्ट प्रक्रियाओं से इनके ऊपर वापस मेडिकल बोर्ड सामने रखा जाता है। मेडिकल बोर्ड की जो वापस जो इनकी मेडिकल प्रक्रिया थी, इसके अंदर उनके अंदर जो पहले कमी निकाली गई थी, ये यहां उस स्तर पर नहीं आंकी जाती है। साधारण भाषा में कहें तो साथियों, जिस पॉइंट्स के तहत उनको निकाला गया था वो इनके अंदर कमी उस स्तर पर नहीं थी। इसके पश्चात मेडिकल स्पेशलिस्ट की जो रिपोर्ट है वो उन मानदंडों को फॉलो करती हुई भी नजर आ रही थी। दरअसल सीआरपीएफ के जो मानदंड है उसके अनुसार अगर आपके श्वसन तंत्र के अंदर जरा सी प्रॉब्लम है, मामूली प्रॉब्लम है, तो आपको मेडिकल अनफिट नहीं किया जा सकता। और इसी आधार पर ईएनटी स्पेशलिस्ट की जो रिपोर्ट है वो कोर्ट में रखी जाती है और इस रिपोर्ट का दावा था, इस रिपोर्ट में ये तमाम बातें उल्लेखित की गई कि जो याचिकाकर्ता है उनके अंदर वाकई में ये कमी नहीं है, उनके श्वसन तंत्र को लेकर जो उन्हें मेडिकल पॉइंट्स दिया जा रहा था वो वाकई में ये पॉइंट्स नहीं है, उतने स्तर पर इनके पास इनके अंदर वो कमी नहीं है। इसके पश्चात इलाहाबाद हाईकोर्ट ने सीआरपीएफ की जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है उसको इस बात का निर्देश दिया है कि जो प्रभावित कैंडिडेट्स हैं या सीधे तौर पे जो याचिका करता है, इनको स्पेशलिस्ट जो मेडिकल बोर्ड है उनकी रिपोर्ट के आधार पे और आपके जो मानदंड है, आपके जो गाइडलाइंस है उनके आधार पे इनको नए सिरे से नियुक्ति दी जाए। देखिए साथियों, हमारी संख्या है वो बहुत ज्यादा है, यहां तो संख्या गिनती की थी, उन्हीं कैंडिडेट्स को न्याय मिलता हुआ नजर आ रहा है, तो हम भी जरूर सकारात्मकता से उस न्याय की उम्मीद करें। आपने हाल ही में देखा होगा एसएससी के मुद्दे को हमने आपके साथ उल्लेखित किया था। एसएसबी 2016, एसएसबी के अलावा एसएसबी 2018 और एसएससी की जो नई रिक्रूटमेंट थी, जो पेंडिंग थी, जिसके अंदर तकरीबन 6000 के करीब कैंडिडेट्स को न्याय मिला था। दिल्ली हाईकोर्ट, उन कैंडिडेट्स ने दिल्ली हाईकोर्ट का रुख किया था। हाल ही में दिल्ली हाईकोर्ट ने हमारी सुनवाई के बीच ही इनकी सुनवाई की थी और इसके पश्चात इनका जजमेंट भी सामने आया था। उसके पश्चात हमारे जो साथी निरंतर तैयारी कर रहे हैं, निरंतर जो उम्मीदें लगाए बैठे हैं, उन्हें भी हमारे केस में न्याय की उम्मीद में बहुत ज्यादा सकारात्मकता मिली है। साथियों, सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट 2019 के इस इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर आप क्या राय रखते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही सैन्य भर्ती से जुड़ी हुई लेटेस्ट ताजा व सटीक जानकारी के लिए आप ad army point परिवार के यूट्यूब चैनल से जुड़ना ना भूलें। Video के अंत तक आप बने रहे साथियों, इसके लिए आपका दिल से शुक्रिया। मिलेंगे फिर ताजा अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।